नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। एक्ट्रेस नोरा फतेही ने दिसंबर 2022 में जैकलिन फर्नांडिस के खिलाफ 200 करोड़ रुपए का मानहानि केस किया था। आज यानी 22 मई को इस पर दिल्ली के पटियाला हाउस कोर्ट में सुनवाई होगी। नोरा ने जैकलिन पर छवि खराब करने का आरोप लगाया था। दरअसल ये पूरा मामला ठग सुकेश चंद्रशेखर से जुड़ा हुआ है। उसके खिलाफ 200 करोड़ से ज्यादा का मनी लॉन्ड्रिंग का केस है। ईडी ने जब इस केस की जांच की तो इसमें जैकलिन और नोरा फतेही का भी नाम निकल कर आया। इन दोनों पर आरोप लगे कि उन्होंने सुकेश से महंगे-महंगे गिफ्ट्स लिए। जब जैकलिन से इस मामले में पूछताछ की गई तो उन्होंने कहा कि उन्हें इस मामले में फंसाया गया है। जैकलिन ने कहा कि नोरा फतेही ने सुकेश से महंगे गिफ्ट्स लिए, लेकिन उन्हें सरकारी गवाह बना दिया, जबकि वे फंस गई। इन्हीं आरोपों के बाद नोरा ने जैकलिन सहित कई मीडिया हाउसेस पर मानहानि का केस कर दिया। मेरी छवि खराब हुई है, जैकलिन इसकी जिम्मेदार है। नोरा ने पटियाला हाउस कोर्ट में जैकलिन के खिलाफ दायर याचिका में कहा था, मेरे प्रतिद्वंदी मेरी सफलता को देखकर जलते हैं, यही वजह है कि वो लोग मेरे करियर को खराब करना चाहते हैं। नोरा ने यह भी दावा किया था कि वे सुकेश को नहीं जानती। नोरा के मुताबिक इस केस की मीडिया ट्रायल की वजह से उनकी प्रतिष्ठा को ठेस पहुंची है और इसके लिए सिर्फ जैकलिन जिम्मेदार है। नोरा ने कोर्ट से अपील करते हुए कहा था, मुझ पर इस तरह के बेतुके आरोप लगाने वालों के खिलाफ कानून के तहत कार्रवाई होनी चाहिए, उन्हें तुरंत सजा मिलनी चाहिए। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।